हेलो दोस्तों, CMS Info system का जो आईपीओ है इसमें अप्लाई करने के लिए तीसरा और आखिरी दिन है। तो क्या इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो उसके लिए हम इसका बारह सवा बारह बजे तक का सब्सक्रिप्शन और ग्रे मार्केट का प्रीमियम का अपडेट देख लेते हैं। इससे क्या है कि हमें काफी हद तक अंदाजा हो जाएगा कि इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए या इसको अवॉइड करना चाहिए। तो दोस्तों आज मेड प्लस के आईपीओ की लिस्टिंग हमें काफी अच्छी देखने को मिली, जिसके कारण क्या है कि जो आईपीओ का बाजार है उसके अंदर हमें थोड़ी बहुत पॉजिटिवनेस देखने को मिली। ये आईपीओ सेंटीमेंट और मार्केट के पूरे सेंटीमेंट के लिए बहुत ही अच्छी बात है और आने वाले जो आईपीओ है उनके लिस्टिंग के लिए भी बहुत ही पॉजिटिव बात है कि मेड प्लस के आईपीओ की लिस्टिंग हमें काफी अच्छी देखने को मिली। तो उससे क्या है कि हो सकता है सीएमएस इन्फो को भी थोड़ा बहुत फायदा देखने को मिले। तो दोस्तों इसको जो बारह सवा बारह बजे तक टोटल सब्सक्रिप्शन मिला है जीरो पॉइंट पिचासी गुना। दोस्तों अभी बारह सवा बारह बजे तक ये अंडर सब्सक्राइब है, जो कि इसके लिए थोड़ी नेगेटिव बात हो सकती है। पर दोस्तों मुझे लगता है शाम पांच बजे तक हमें इसके अंदर ओवर सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा, मतलब ये एक गुना से भी ज्यादा सब्सक्रिप्शन हमें इसमें देखने को मिल सकता है। और बाकी दोस्तों इसका जो क्यूआईबी पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है जीरो पॉइंट चौदह गुना, क्यूआईबी पोर्शन भी अभी तीसरे दिन काफी कम सब्सक्राइब हुआ है, एनआईए पोर्शन जीरो पॉइंट जीरो आठ गुना, जो कि इसके लिए थोड़ी नेगेटिव बात हो जाती है। पर दोस्तों मुझे लगता है कि शाम पांच बजे तक हमें इसके अंदर और भी काफी अच्छी डील्स देखने को मिल सकती हैं, मतलब इसके अंदर हमें क्यूआईबीज और एनआईए से अच्छा सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है। ये सारी चीजें तो हमें शाम पांच बजे के बाद ही पता चलेगी कि कितने गुना सब्सक्राइब हुआ है टोटल। और दोस्तों इसके रिटेल पोर्शन की बात करें तो रिटेल पोर्शन ऐसा अकेला पोर्शन है जो कि ओवर सब्सक्राइब है, मतलब एक पॉइंट अट्ठावन गुना इसका रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है, जो कि इसके लिए अच्छी बात है। और बाकी ओवरऑल देखा जाए तो बारह सवा बारह बजे तक इसको काफी कम सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला है। अभी ये बारह सवा बारह बजे तक अंडर सब्सक्राइब है। और दोस्तों इस आईपीओ का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है लगभग तीस से रुपए से लेकर बत्तीस रुपए के बीच में उनसत्तर शेयर का लॉट है, बाईस सौ आठ रुपए हमें एक लॉट पर फायदा बता रहा है। तो दोस्तों लगभग हम मान, मान के चलते हैं तो इसका ग्रे मार्केट का जो प्रीमियम है लगभग दस से पंद्रह परसेंट के बीच में चल रहा है, मतलब इतना हमें Listing Gains देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों मार्केट कैसा रहता है उस दिन जिस दिन इसकी लिस्टिंग होती है, अगर मार्केट नेगेटिव रहता है तो इसकी लिस्टिंग पर और भी ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है, जैसा आज मेड प्लस के आईपीओ की लिस्टिंग में हमें देखने को मिला, मार्केट पॉजिटिव था तो उसकी लिस्टिंग हमें अच्छी देखने को मिली। मतलब जिस हिसाब से हम उम्मीद जता रहे थे कि नौ सौ से हज़ार रुपये के बीच में इसकी लिस्टिंग हो सकती है, पर उससे भी हमें अच्छी लिस्टिंग देखने को मिली। और इसकी भी अगर लिस्टिंग पर उस दिन ऐसा कुछ इफेक्ट आता है, मतलब मार्केट नेगेटिव रहता है तो लिस्टिंग पर थोड़ा बहुत इफेक्ट देखने को मिल सकता है। बाकी आज की कंडीशन के हिसाब से दस से पंद्रह परसेंट का लिस्टिंग ये समय देखने को इस आईपीओ में मिल सकता है। और बाकी दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो ठीक ही कंपनी है और ये सही वैल्यूएशन पर कंपनी लिस्ट होने जा रही है, तो इस हिसाब से आईपीओ एकदम बढ़िया नजर आ रहा है। इसका प्राइस बैंड भी अच्छा है, फाइनेंशियली अच्छी कंपनी है और जो ये काम करती है मतलब कैश मैनेजमेंट का, उसके अंदर ये लीडर कंपनी है इंडिया के अंदर, तो ये इसके लिए पॉजिटिव बात हो जाती है। और ये कंपनी आप इसको अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो आपका थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट तो मिलने ही वाला है। और बाकी दोस्तों फ्यूचर के अंदर एक रिस्क है, ये है कि अब फ्यूचर जो है कैशलेस है और ये जो एटीएम में कैश वगैरह इंस्टॉल करना, उसके अलावा कैश कैरी करना, इसका काम करती है। तो ये काम धीरे धीरे फ्यूचर में मतलब आने वाले पाँच से दस सालों के अंदर थोड़ा थोड़ा कम होने वाला है, पर इतना भी कम नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा जरूर इस पर इफेक्ट पड़ने वाला है।
तो फ्यूचर का ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखकर इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप जाते हैं तो मुझे लगता है ज्यादा नुकसान नहीं देगा और ठीक ठीक हमें फायदा दे सकता है। और लिस्टिंग गेंस के हिसाब से बात करें तो 10 से 15% का लिस्टिंग गेंस मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहता, मतलब इसमें 50-50 भी चांस हो सकता है, मतलब लिस्टिंग वाले दिन लिस्टिंग गेंस भी मिल सकता है या थोड़ा बहुत हमें कम लिस्टिंग गेंस देखने को मिल सकता है, या ये भी हो सकता है डिस्काउंट भी, बट डिस्काउंट लिस्टिंग के चांसेस कम नजर आ रहे हैं। बाकी जो मुझे लगता है ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं इस आईपीओ पर, मतलब इसमें ज़्यादा लिस्टिंग गेंस के चांसेस तो अभी कम नजर आ रहे हैं, अगर ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो उसको अवॉइड भी कर सकते हैं। और थोड़े रिस्की इन्वेस्टर्स हैं जो रिस्क को झेल सकते हैं, अगर डिस्काउंट के साथ भी खुलता है तो उसको भी सहन कर सकते हैं, तो मुझे लगता है वो इसके साथ जा सकते हैं। बाकी इसके अंदर लिस्टिंग के गेंस के चांसेस अभी के हिसाब से कम नजर आ रहे हैं। बाकी दोस्तों आप कोई भी डिसीजन लें तो अपनी रिस्क पर लें, इससे क्या है कि आपका रिस्क काफी हद तक कम हो जाएगा। और बाकी दोस्तों पर्सनली मेरी बात करें तो मैं भी अभी सोच रहा हूं इस आईपीओ में अप्लाई करूं या नहीं करूं, मतलब अभी मैं सोच रहा हूं 3 बजे तक और सब्सक्रिप्शन देखूं, उसके बाद मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने का सोचूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद मुझे लगता है आपका कंफ्यूजन काफी हद तक क्लियर हो गया होगा कि आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और दोस्तों अगर आपका कंफ्यूजन क्लियर हुआ है तो आप लोग क्या इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे या इसको अवॉइड करने वाले हैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।